नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है लोकेश सिंह। आप लोगों का स्वागत है एक बार फिर से Score Better के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, हम लोग करंट अफेयर की एक सीरीज़ को लेकर चल रहे हैं। इस सीरीज़ में हम लोग जो भी करंट अफेयर के क्वेश्चंस बन सकते हैं उनको बनाते हैं, जो कि आपके एग्जाम के हिसाब से बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होंगे और हो सकता है उनसे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ भी जाए। अगर आप लोग डिफेंस के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल आप लोग हमको सब्सक्राइब कीजिए और बताइए आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं, ताकि हम लोग और ज़्यादा बेहतर वीडियोस बनाएं और जल्दी से जल्दी आपके लिए वीडियोस लेकर आना शुरू करें। तो अगर आप लोग CDS की, CAPF की, F सॉरी AFCAT की और CAPF की, अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल आप हमें फॉलो कर सकते हैं। CDS के साथ साथ NDA, क्योंकि ये दोनों एग्जाम अब सेम डेट पर होते हैं, तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी करें तो बिल्कुल आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और साथ ही साथ हम आपको एग्जाम से रिलेटेड हर एक इफेक्टिव इंफॉर्मेशन पहुंचाने की कोशिश करेंगे आप तक, और जो भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस होते हैं वो करवाएंगे, और यहाँ पे सब्जेक्ट बेस पर भी जल्दी ही आपके लिए वीडियोस यहाँ पे प्रोवाइड करवाने शुरू कर दिए जाएंगे। उनके बारे में भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, पर पहले हम लोग आपने आज के वीडियो को शुरू करते हैं, जो है करंट अफेयर के हमारे ताज़ा ताज़ा क्वेश्चंस। तो देखते हैं कितने लोग सही जवाब यहाँ पर आते हैं। तो सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूं, प्लीज़ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर होंगे, जितने ज़्यादा लाइक आएगा, उतना ज़्यादा वीडियो हमारा और भी लोगों तक पहुंचेगा। और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप प्लीज़ हमारा Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोग Score Better सर्च कीजिए, आप हमारे Telegram ग्रुप के साथ जुड़ जाएंगे। तो फाइनली अपने आज के क्वेश्चन को सबसे पहले हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है which biosphere park of India has been declared as India's first other effective area based conservation measures. ध्यान रखना इस चीज को, other effective area based conservation measures site by the International Union for Conservation of Nature. International Union for Conservation of Nature द्वारा भारत के किस जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय साइट घोषित किया गया है? आपको यहां पे जवाब देना है कौन सी वो बायोस्फीयर साइट है, कौन सी वो जैव विविधता पार्क है जिसे अन्य प्रभावित क्षेत्र में शामिल किया गया है, other effective area based conservation measures के अंतर्गत शामिल किया गया है। Aravali park Gurgaon, Yamuna biosphere park Delhi, Kamla Nehru bio biodiversity park Delhi या तिलपत वैली बायोडाइवर्सिटी पार्क। आपको यहाँ पे आंसर बताना है, आंसर क्या होगा? तिलपत वैली, कमला नेहरू, यमुना बायोडाइवर्सिटी या फिर अरावली। तो मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, यहाँ पे जो आपका आंसर है वो है आपका ए, गुड़गांव का Aravali biosphere park. Other effective area वो होते हैं जो बायोस्फीयर के बाहर का एरिया, ऐसा एरिया, और ये जो डिसाइड किया गया ये कब, ये सेकंड फेब को किया गया, ध्यान रखना, क्या सेकंड फेब को ये चीज़ डिसाइड की गई है, इसका अनाउंसमेंट किया गया था, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और सेकंड फेब किसके लिए फेमस है, ये वेटलैंड एरियाज के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है, वेटलैंड एरियाज। वेटलैंड आपको पता होगा वेटलैंड क्या हो रहा है, तो वेटलैंड एरियाज जो हैं ये उस दिन के लिए बनाया जाता है, वेटलैंड एरियाज डे बनाया होता है ये, और इसी दिन क्या किया गया, इसको यहाँ पर अनाउंस किया गया था। और साथ ही साथ मैं एक चीज़ और भी यहाँ पर बताना चाहूँगा, ये वो डिफेक्टिव एरिया होता है जो कि किसी भी बायोडाइवर्सिटी एरिया के बाहर का एरिया होता है, मतलब उसके बाहर का जो एरिया होता है उस इफेक्टिव एरिया को जो कि काम करता है एज अ बायोडाइवर्सिटी काम करता है। कैसे काम करता है, एज अ बायोडाइवर्सिटी पार्क काम कर रहा है, ठीक है। तो किसी भी बायोडाइवर्सिटी एरिया के बाहर का जो एरिया उसको यहाँ पर क्या किया जाता है, अदर इफेक्टिव एरियाज बोला जाता है, बेस्ड ऑन कंजर्वेशन मेजर्स। आगे चलकर फिर इन्हीं एरिया को कंप्लीटली बायोडाइवर्सिटी पार्क के अंतर्गत शामिल कर लिया जाता है। फॉर एग्जांपल, जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूंगा, अगर आप लोगों में से कई लोगों ने ओखला बर्ड सेंचुरी का नाम सुना होगा, तो ओखला बर्ड सेंचुरी आज के टाइम पर बर्ड सेंचुरी है, ठीक है, एक छोटी सी बर्ड सेंचुरी, ज़्यादा बड़ी नहीं है, जो कि यमुना नदी के आसपास दिल्ली और नोएडा के बीच में बसी हुई है, ठीक है, क्योंकि मैं उसके पास ही रहता हूँ तो मुझे अच्छे से इस चीज़ के बारे में पता है, ठीक है। तो अगर आप वहां पर जाओगे तो वो क्या बर्ड सेंचुरी, और बहुत ज़्यादा बड़ी बर्ड सेंचुरी नहीं है, यमुना नदी के आसपास के जो एरिया है वहां पर वो बसी हुई है, ठीक है। अब एक टाइम के बाद क्या वो कंप्लीटली एरिया एक बायोडाइवर्सिटी पार्क में कन्वर्ट हो जाएगा, जैसे जैसे उसका डेवलपमेंट होता जाएगा, जैसे जैसे वहां पे और भी ज़्यादा पशु पक्षी आते रहेंगे, ठीक है, तो वो क्या होता रहेगा, अपने आप ही धीरे धीरे डेवलप होता चला जाएगा, ठीक है। तो उसे आगे चलकर इन फ्यूचर कन्वर्ट किया जाता है कि इसमें कन्वर्ट किया जा सकता है, बायोडाइवर्सिटी पार्क में कन्वर्ट किया जा सकता है, बट इसके लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिवली हमको काम करना पड़ेगा। तो फाइनली आपको ये चीज़ मैंने यहाँ पर बता दी है, आपको ये चीज़ पता चल गई। वेटलैंड एरियाज जो हमारा वेटलैंड डे होता है उस दिन इसको क्या किया गया था, यहाँ पर अनाउंस किया गया था, सेम वही चीज़ मैंने आपको अभी रिसेंटली बताई है। तो ये आपका आंसर है, आंसर आपका ए हो गया, ये भी मैंने आपको बता दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Param Praveg, one of the most powerful super computer in India has been installed and commissioned in which institute? Param Praveg Bharat का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर में से एक है, किस संस्थान में स्थापित व चालू किया गया है? किस संस्थान में स्थापित व चालू किया गया है? तो यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास National Brain Research Centre, Indian Institute of Technology Madras, Indian Institute of Science और Indian Institute of Technology Bombay. तो एक है आपका मानेसर, मद्रास, बेंगलोर, बॉम्बे। आपको बताना है यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका।
देखो परम प्रवेग अपने आप में मोस्ट पावरफुल सुपर कंप्यूटर्स में से एक है जो इंडिया में है, ध्यान रखना, इंडिया के मोस्ट पावरफुल सुपर कंप्यूटर्स में से एक है। और इंडिया में ही आ, मुझे एग्जैक्ट ईयर याद नहीं है, एक प्रोग्राम चल रहा था जिसका नाम था national super computer mission, national super computer mission, मुझे ईयर याद नहीं आ रहा, ये शायद जहां तक 2018 या 19 में शुरू हुआ ये, ठीक है। तो उसके अंतर्गत इस कंप्यूटर को क्या किया गया था, यहाँ पर डेवलप किया गया था, ठीक है। और इस मिशन के अंतर्गत यहाँ पर क्या किया गया, इस कंप्यूटर को यहाँ पर स्टैब्लिश भी किया गया। अब आपको बताना है ये कहाँ पर है, तो इसका जो आंसर है वो क्या है हमारा C, Indian Institute of Science Bangalore. Answer क्या है आपका, सी है, ठीक है, Indian Institute of Science Bangalore इसका आंसर आपका हो गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा इसका आंसर तो आंसर देखो मैंने आपको बता ही दिया है, सी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ, ये नेशनल कंप्यूटरिंग मिशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या किया गया था, यहाँ पर स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है, <clears throat> ये भी मैंने आपको बता दिया है। इसे डिजाइन किसने किया है, तो centre for development development of advance computer, तो ये भी मैंने आपको बताया था, इंडिजिनियसली मतलब इंडिया में ही इसको क्या किया गया, डेवलप किया गया, कौन से मिशन के अंतर्गत किया गया ये भी मैंने आपको बताया था, किसने किया ये भी आपको फाइनली यहाँ पर पता चल गया। इसकी क्या है कैपेसिटी है, तो आपको पता होना चाहिए 3.3 पैराफ्लॉप्स इसकी क्या है स्पीड है, मतलब पर सेकंड में वो कितनी तेजी से कैलकुलेट करता है डेटा को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये कंप्यूटर एक्चुअली हेल्प करेगा बहुत सारी रिसर्चेज में, ठीक है, हमारे जो साइंटिस्ट हैं उनको हेल्प करेगा, जो वहाँ पे लोग सीख रहे हैं उनको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा कैलकुलेशन में, different different kind of chemical physics की कैलकुलेशन और भी कई सारी कैलकुलेशंस में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, द पारंपरिक तौर तोरग्या महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? The traditional Torgya festival celebrated in which state? हो सकता है शायद प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी गलती हो रही होगी, तो उसके लिए मैं I am really sorry for that. तो आपको बताना है तोरग्या फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है, festival celebrated in which state. तो सबसे पहली चीज, ये जो सेलिब्रेशन होता है ये कौन सी कम्युनिटी करती है, मैं एक हिंट दे रहा हूं, आंसर आपको अभी भी आपको ही बताना है। तो हिंट क्या है यहाँ पे आपका, तो इसे जो सेलिब्रेट करता है वो सेलिब्रेट करती है मोनपा कम्युनिटी, ध्यान रखना, कौन सी? मोनपा कम्युनिटी इसे सेलिब्रेट करती है और ये कौन से स्टेट से जुड़ा हुआ है अभी आपको बताना है। जैसे आप लोग सेलिब्रेट करते हो क्या बसंत पंचमी, ठीक है, जैसे आप लोग सेलिब्रेट करते हो बसंत पंचमी, ठीक वैसे ही यहाँ पर भी ये सेलिब्रेट किया जाता है और इसका सेलिब्रेशन होता है कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर होता है? अरुणाचल प्रदेश में होता है, ठीक है। आंसर आपका क्या हो गया यहाँ पर? बी हो गया, ठीक है। आंसर आपका क्या हो गया? बी। तो सो जो चीज़ मैंने आपको बताई थी वही चीज़ है, ठीक है। किसके लिए होता है ये फेस्टिवल? एक तरह से क्या है, वेलकम फेस्टिवल है, किसका? हेल्थ एंड प्रोस्पेरिटी का, न्यू ईयर का फेस्टिवल है, ठीक है। जैसे हम लोग बसंत पंचमी बनाते हैं, ठीक वैसे ही यहाँ पर क्या हेल्थ के लिए, प्रोस्पेरिटी के लिए यहाँ पर इसे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो लोगों का ऐसा मानना है अरुणाचल प्रदेश के और मोनपा कम्युनिटी का कि अगर हम लोग ये सेलिब्रेट करते हैं तो फेस्टिवल, तो उससे क्या जो नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं वो कम आते हैं, ठीक है, या नहीं आते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In February 2022 the Reserve Bank of India has cancelled the licence of which cooperative bank? कौन से कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस आरबीआई ने रिसेंटली कैंसिल किया है फरवरी में 2022 में, मतलब स्टार्टिंग में ही, अभी कुछ ही दिन हुए हैं एक्चुअल में, शायद चार या तीन तारीख को ये कैंसिल हुआ है। तो आपको ये बताना है, चार या तीन तारीख मुझे एक्चुअल में याद नहीं आ रहा, चार या तीन तारीख में ये न्यूज़ थी, तो मुझे लगा कि ये इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो हो सकता है आपसे पूछ भी लिए जाए। तो आंसर आपको देना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या है आपका? आंसर है आपका D, the Independence Cooperative Bank Limited. इसका क्या किया गया यहाँ पर? लाइसेंस कैंसिल कर दिया गया। आंसर आपका क्या है यहाँ पर? डी है। क्लियर? क्या है आपका? डी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा इसके बारे में, अच्छा हाँ देखो मैंने डेट बोला था, तो डेट यहाँ पर क्या है? थर्ड फेब ही है। तो थर्ड फेब को क्या किया गया, इसका लाइसेंस यहाँ पे कैंसिल किया गया है। तो सबसे बड़ा रीजन जो इसके लाइसेंस को कैंसिल करने का था वो भी आपको पता होना चाहिए। तो वो क्या था यहाँ पर कि इसके पास एक इनफ कैपिटल ऑफ अमाउंट नहीं था बैंक को चलाने के लिए, ठीक है, और अर्निंग के जो सोर्स थे वो बिल्कुल भी नहीं थे, जीरो हो चुके थे एक तरह से, ये मान लीजिए बिल्कुल खत्म हो चुके थे, जिसकी वजह से इसका क्या किया गया, लाइसेंस यहाँ पर कैंसिल कर दिया गया। तो देखो भाई आपको पता है एक बैंक को क्या चाहिए होता है, एक अमाउंट होता है जो अपने पास रखना होता है, एक अमाउंट होता है जो आरबीआई को देना जरूरी होता है, आपको पता होगा एक एसएलआर होता है, सीएलआर होता है, तो वो सब चीज़ें होती हैं। यहाँ पर जो कैश रिजर्व होता है वो अगर बैंक के पास नहीं है तो इसका मतलब बैंक अपने आप को चला ही नहीं पाएगा, सस्टेन नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही क्या आरबीआई को भी एक अमाउंट प्रोवाइड करवाना होता है, जो भी आपके पास अमाउंट रहता है उसका फोर परसेंट फाइव परसेंट डिपेंड करता है जो आरबीआई आपको बताएगा। अगर आप वो नहीं दे पा रहे हो तो इसका मतलब आपके पास इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि आप उस अपने बैंक को रन करवा पाओ। तो इसीलिए आरबीआई ने यहाँ पे क्या किया है, इस बैंक का जो लाइसेंस है उसको यहाँ पे क्या कर दिया है, रद्द कर दिया है, ठीक है, क्योंकि आरबीआई अपनी जेब से तो पैसा देगा नहीं किसी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which bank has signed the Tripti memorandum of understanding with the Indira Gandhi Centre of Arts and National Culture Fund for development of the Atmanirbhar Bharat Centre for Design at L one Barrack Red Fort in India. किस बैंक ने दिल्ली में लाल किले के एल वन बैरक में आत्मनिर्भर भारत, यार ये स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, Atmanirbhar Bharat centre for design के विकास के लिए Indira Gandhi Centre for the Art and Culture, National Art and Culture Fund के लिए त्रिपक्षीय समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो किस बैंक ने recently Indira Gandhi Centre of Arts and National Culture Fund के साथ क्या किया, यहाँ पर एक मेमोरेंडम यहाँ पर साइन किया, आपको ये बताना है कौन सा वो बैंक है। तो देखो यहाँ पर सीधे सीधे जो आंसर है डायरेक्टली आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। तो आंसर क्या है आपका यहाँ पर डी है। आंसर क्या है आपका यहाँ पर डी है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ये साइन किया है। तो यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको अलग से बताना पड़े। ये जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है ये एक साइन हुआ है कितने के लिए, ये टेन करोड़ रुपीस के लिए साइन किया गया है डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। इस एरिया के जो एरिया है उसका डेवलपमेंट और उसका जो हेरिटेज है, जो उसका मतलब आर्ट है, उसको क्या निखारने के लिए, उसको डेवलप करने के लिए यहाँ पर इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को यहाँ पर साइन किया गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने, ठीक है। तो वो सेम चीज़ जो मैंने यहाँ पे आपको बताई है सेम वही चीज़ यहाँ पर भी आपके पास दे रखी है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, which country has sorry which country was India's top most trading partner 2021? 2021 में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है? USA, China, UAE and Saudi Arab. USA, China, UAE and Saudi Arab. हमारा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर कौन सा है? देखो एक चीज मैं यहां पे क्लियर करना चाहता हूं, अब से पहले तक, अब से पहले तक मतलब 2020 से पहले तक जब भी हम लोग ट्रेडिंग पार्टनर की बात करते थे तो यहाँ पे नाम आता था चाइना का। बट 2020 में आपको पता है कोविड हुआ, कोविड के बाद फिर क्या, यहाँ पे आपको पता होगा सारे के सारे इंसिडेंट्स। एक तो आया सबसे पहले कोविड, ठीक है, कोविड के बाद फिर एक और यहाँ पे क्या गलवान वैली इंसिडेंट हुआ, ठीक है, और गलवान वैली इंसिडेंट के बाद यहाँ पर क्या एक बहुत बड़ा चेंज देखने को मिला इंडियन माइंडसेट में। उन्होंने काफ़ी सारे जो चाइनीज़ प्रोडक्ट थे उनको क्या कहीं ना कहीं निगलेक्ट करना शुरू कर दिया, उसको यूज़ करना इस्तेमाल कर दिया। बट नो डाउट आज के टाइम पर भी हम लोगों ने भले ही इतना बड़ा एक आ, मतलब चेंज लेकर आ गए, बट हम लोग अभी भी कंप्लीटली कंट्रोल नहीं कर पाए हैं चाइनीज़ प्रोडक्ट को। इंडिया में अभी भी आत्मनिर्भर भारत जैसे और भी कई सारे इनिशिएटिव, मेक इन इंडिया जैसे इनिशिएटिव्स की अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। पर यहाँ पर आंसर आपका चाइना नहीं है, आंसर है आपका यूएसए, क्योंकि 2021 में हमारा जो सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर था वो हमारा यूएसए बन गया है, ठीक है। तो आंसर है आपका क्या यहाँ पर? ए है। आंसर क्या है आपका? ए। ये चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए, ठीक है। यूएसए के बाद अगर किसी का नंबर आता है तो वो आता है चाइना का, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना। अगर हमारी गवर्नमेंट सही टाइम पर स्टेप्स नहीं लेती, हम लोग नो डाउट बहुत लंबे टाइम से बाइकआउट चाइना जैसी मूवमेंट से जुड़े हुए हैं, बट बाइकआउट चाइना तभी सक्सेसफुल हो पाएगा जब इंडिया में गवर्नमेंट और लोग और ज़्यादा फोकस करें मेक इन इंडिया या आत्मनिर्भर भारत जैसे इनिशिएटिव्स पर, तभी ये चीज़ पॉसिबल हो पाएगी, ठीक है। सबसे बड़ी एक दिक्कत ये है कि हमारे यहाँ जितने भी मैक्सिमम जो स्टार्टअप शुरू होते थे उनको जो फंडिंग दे रहे थे, जो फंडिंग देने वाली कंपनियाँ थी वो भी ज़्यादातर चाइनीज़ होती थी। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगा बैजूस का, पेटीएम का, तो इनको भी क्या फंडिंग कहाँ से आ रही थी? चाइना से आ रही थी, ठीक है। तो ये भी एक कहीं ना कहीं बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। प्रोडक्ट तो इंडिया का है बट पैसा कहाँ का लगा हुआ है? चाइना का। तो बेनिफिट भी किसको होगा? चाइना का होगा। कल नो डाउट आज के टाइम पर अगर आपने पाँच लाख रुपया किसी को दिया है, ठीक है, तो एक टाइम के बाद आप ब्याज के साथ उससे वापस लेते हो, है ना भाई, ब्याज के साथ क्या करोगे? वापस लोगे। तो अगर इस तरीके की कंडीशन है, आपने कितने भी lakhs lakhs of crore of thousands of crore कितने भी रुपए दे रखे हैं किसी भी पर्सन को, तो जब आप वापस लोगे तो उसे दो गुना ही वापस लोगे ना। चाहे आपने किसी भी स्टार्टअप को दे रखा हो, सक्सेसफुल हुआ तो अच्छी बात है, नहीं सक्सेसफुल हुआ फेल हो गया तो बात अलग है, ठीक है। तो ये एक सबसे बड़ी चीज़ थी जो यहाँ पे आप लोगों को पता होनी चाहिए। तो मैं ये नहीं कहता कि आप लोग गवर्नमेंट जॉब की तैयारी मत करो, बिल्कुल करो, गवर्नमेंट जॉब की भी तैयारी करो, बट एक टाइम है उसके बाद फिर आप अपने लिए भी सोचो कि आपको क्या करना है। केवल सरकारी नौकरी ही एक रास्ता नहीं है, केवल प्राइवेट नौकरी ही एक रास्ता नहीं है, आप चाहें तो खुद भी बहुत कुछ कर सकते हैं। मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो आज के टाइम पे छोटे छोटे लेवल पे अपने बिजनेस शुरू करते हैं और आज लैक्स ऑफ में और करोड़ में इनकम करते हैं, ठीक है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपके आसपास भी आपको देखने को मिल जाएंगे। इवन आजकल गाँव में भी लोग ऐसे करते हैं। अगर आप लोग शार्क टैंक इंडिया देखते हो तो वहां पे आपको ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल देखने को मिल सकते हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who has been appointed as a chairperson of Insolvency and Bankruptcy Board of India? ये शायद मैंने पहले भी क्वेश्चन करवाया है। भारतीय दिवालिया और दिवालियापन बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Insolvency and Bankruptcy Board of India IBBI का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? मदन मोहन त्रिपाठी, रवि मित्तल, पुष्पा कुमार जोशी या विनोद आनंद झा? तो यहाँ पे आंसर है क्या? रवि मित्तल। आंसर क्या है आपका? रवि मित्तल। तो ये अपॉइंटमेंट से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, अपॉइंटमेंट को लेकर कई बार क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है, आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, इसका आंसर भी आप लोग देख लीजिए, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व कैंसर दिवस 2022 का विषय क्या था? What is the theme of the world cancer day 2022? World cancer day 2022 का थीम क्या था? आपको ये भी बताना है कब सेलिब्रेट हुआ। चलो ठीक है, ये मैं बता देता हूँ, ये सेलिब्रेट हुआ था कब? फोर्थ फेब को। कब सेलिब्रेट होता है? फोर्थ फेब को सेलिब्रेट होता है, ध्यान रखना, फोर्थ फेब को ये सेलिब्रेट होता है, ठीक है, हर साल फोर्थ फेब को ये सेलिब्रेट होता है। और आपको बताना है कि इसका इस बार का थीम क्या था। तो सीधी सीधी बात है, कैंसर को लेकर आज के टाइम पर भी लोगों के अंदर बहुत सारे मिथ हैं, ठीक है, तो उन मिथ्स को दूर करने के लिए, उन द्वंद्वों को ख़त्म करने के लिए, उन विचारधाराओं को तोड़ने के लिए, उन बंधनों को तोड़ने के लिए, विचारधाराओं की बाधाओं को तोड़ने के लिए यहाँ पर जो थीम रखा गया है वो रखा गया है close the care gap. Answer क्या है आपका? बी है। आंसर क्या है आपका? B, close the care gap. Clear? तो इसे, ये जो डे है और ये जो डे सेलिब्रेट किया जाता है ये किसके द्वारा किया जाता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए चाहिए इंटरनेशनल कैंसर कंट्रोल के द्वारा, union of international cancer control board जो है उसके द्वारा इसको सेलिब्रेट किया जाता है। सेलिब्रेट करना मतलब मेरे ख्याल से शायद सेलिब्रेट करना एक गलत शब्द है, इस दिन को बनाया जाता है ताकि लोगों को इंस्पायर किया जाए इस दिन के के थ्रू, ठीक है। तो ये इनका मेन क्या है, एक तरह से एक इनिशिएटिव है। चलिए, तो फाइनली आपको ये भी पता चल गया है क्या थीम है, आपको ये भी फाइनली यहाँ पर पता चल गई है, ठीक है। तो लोगों को मोटिवेट करना, लोगों को बताना कि भाई कैंसर के लिए, अच्छा हाँ ये चीज़ एक बहुत बड़ी बात है, इंडिया में सबसे ज़्यादा जो फीमेल्स कैंसर से पीड़ित होती हैं उनको पता है किस चीज़ का कैंसर होता है, उनको होता है ब्रेस्ट ब्रेस्ट कैंसर। तो आपको कहीं ना कहीं खुद सतर्क होना चाहिए अपने आसपास की महिलाओं को, और जो फीमेल्स स्टूडेंट है मैं उनसे कहना चाहूँगा प्लीज़ आप लोग सतर्कता के साथ इस चीज़ का ध्यान रखें और अपने आसपास अपनी जो मदर हैं या आपके ग्रैंड पेरेंट्स हैं उनको भी इसके बारे में अवेयरनेस दें, क्योंकि लोग इससे बात करने से कहीं ना कहीं बचते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the international day of human fraternity is celebrate across the world on which date? तो मानव बंधुत्व का अंतर्राष्ट्रीय दिवस दुनिया भर में किस दिन मनाया जाता है? मानव बंधुत्व का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, human fraternity, international day of human fraternity किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, आपको ये बताना है। तो देखो इसका आंसर भी कुछ अलग नहीं है, इसका आंसर भी सेम है, क्या आपका? फोर्थ फेब को। आंसर क्या है आपका? डी, फोर्थ फेब को ये दिन क्या होता है, सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये जो डेज होते हैं ये इंपॉर्टेंट हैं, कई बार आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं, ठीक है। और कोविड के टाइम पर तो थोड़ा सा ज़्यादा ही ये चीज़ें पूछी जाती हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये चीज़ें हमारी लाइफ से अब ज़्यादा जुड़ने लगी हैं। अभी तक हम लोग जब अपनी नॉर्मल लाइफ में बिजी थे तो हमें पता नहीं चलता था, बट आज हम लोग खुद अपने घर में बंद हो चुके हैं तो हमें मानव बंधुत्व जैसी चीज़ें कहीं ना कहीं समझ में आने लगी है। एक कमरे में आइसोलेट होने पर हमने इन तरह की चीज़ों को बड़ी जागरूकता के साथ हम लोग इसके समझने लगे हैं, ठीक है। तो आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, हो सकता है आपसे एग्जाम में इनके बारे में पूछ भी ले। चलिए, तो फाइनली ये भी आपको यहाँ पर पता चल चुका है, ठीक है। तो इसका जो मेन पर्पज़ होता है वो क्या, लोगों के अंदर जो डाइवर्सिटी है उसको लोगों तक पहुंचाना, रिलीजन को लेकर अवेयरनेस पहुंचाना, कल्चर को लेकर लोगों की जो डाइवर्सिटी है कल्चर को लेकर उसको क्या डिफरेंट डिफरेंट लोगों तक पहुंचाना। आपको पता होना चाहिए इंडिया में ही इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन को लेकर, डिफरेंट डिफरेंट पंथ को लेकर, ठीक है। और अगर आप जरा सा भी 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर आगे पीछे जाते हो तो ही आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल जाते हैं इंडिया में, तो आप समझ सकते हो। इसीलिए कहीं ना कहीं ये डे सेलिब्रेट करना हमारे लिए अपने आप में बहुत गौरव की बात है। नेक्स्ट देखते हैं, Ping An Insurance is an insurance company of which country, of which country that has been designated as the top most valuable insurance company globally as per the latest brand finance report 2022। Brand finance report 2022 के अकॉर्डिंग किस देश की ये कंपनी है जो कि मोस्ट वैल्यूएबल इंश्योरेंस कंपनीज में से एक है? पिंग एन, नाम क्या है? पिंग एन, ठीक है। तो पिंग एन कौन से देश की ये कंपनी है जो कि ब्रांड वित्त रिपोर्ट 2022 के अकॉर्डिंग बीमा से जुड़ी हुई सबसे बड़ी कंपनीज में से एक है जिसकी वैल्यूएशन सबसे ज़्यादा है? आपको ये बताना है आंसर। तो यहाँ पे आंसर देखो नाम से ही क्लियर है, नाम से ही क्लियर है। इस कंपनी को लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद भी होते रहे हैं और आएंगे भी, हो सकता है आपको आगे भी देखने को मिले। तो पिंग एन जो कंपनी है नाम से ही क्लियर हो रहा है कहाँ से है, चाइना से। यहाँ पे अगर कोरिया लिखा होता, जापान लिखा होता तो शायद हो सकता है कंफ्यूजन हो जाता, बट हाँ यहाँ पे सारे डायरेक्टली आपको नाम से क्लियर हो रहा है। क्या आंसर क्या है आपका? चाइना है। आंसर क्या है आपका? चाइना है। अच्छा, अब यहाँ पर आ, कि क्यों विवाद हो रहा है, तो विवाद ये है चाइना में प्रॉपर्टीज़ को लेकर और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा इंश्योरेंस लोन्स इस तरह की चीज़ें बांटी जाती हैं, जिसकी वजह से ऐसा कहा जाता है कि इस कंपनी का जो रेट है, जो इंश्योरेंस रेट है वो बहुत ज़्यादा हाई हो गया, इसीलिए इसकी वैल्यूएशन भी अपने आप में बहुत ज़्यादा हाई हो गई है, ठीक है। तो ऐसा कहा जा रहा है, बट कितनी रियलिटी है कितनी नहीं है ये अभी तक हमको यहाँ पर नहीं पता, क्योंकि चाइना से इंफॉर्मेशन अभी तक बाहर निकल के नहीं आती। वहाँ पर जो भी न्यूज़ बाहर निकल के आती है वो फिल्टर होने के बाद हमारे पास आती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जरा ध्यान देते हैं। In February 2022 who got selected as a torch bearer in Winter Olympic 2022 by the Chinese government? ये बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है, मैंने इसीलिए आपसे पूछा, और इंडिया में शायद इसको लेकर बहुत ज़्यादा गुस्सा लोगों में निकल के आया, जिसकी बाद इंडियन गवर्नमेंट ने अपने राजनयिक दल को, अपने डिप्लोमेटिक जो ग्रुप जाता है किसी भी ओलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट करने, उसको भेजने से मना कर दिया। सिर्फ यहाँ पे प्लेयर्स जाएंगे और कुछ एक दो लोग जाएंगे जो कोचेज हैं और एक दो लोग जो वहाँ पे मैनेज कर रहे हैं, बाकी कोई भी डिप्लोमेटिक जो ग्राउंड पर किसी भी तरह का आदमी यहाँ पर नहीं जाएगा। इवन ऑलमोस्ट वर्ल्ड के केवल 20 कंट्रीज, 20 से 25 कंट्रीज को छोड़कर हर एक देश ने अपने राजनयिक को इंडिया सॉरी चाइना के इस ओलंपिक गेम्स में शामिल होने से रोक दिया है। ठीक है, बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हैं, उइगर मुस्लिम्स को लेकर हैं, उइगर मुस्लिम्स के अलावा रिलीजन को लेकर हैं, ठीक है, और भी कई सारी कंट्रोवर्सीज हैं। इंडिया के साथ आप सबको पता ही है, मैं जिस बारे में बात कर रहा हूँ आपको वो भी यहाँ पे पता है। तो यहाँ पर एक्चुअल में चाइनीज़ पीएलए का एक जवान है, ठीक है, जिसे इंडियन आर्मी के लोगों ने धक्के मारकर गलवान वैली से बाहर फेंक दिया था। ठीक है, लगभग लगभग ये समझ लो जैसे एक पागल कुत्ते को दौड़ा दौड़ा कर मारा जाता है लोगों के द्वारा, ठीक है, ठीक बिल्कुल वही कंडीशन थी उस व्यक्ति की। कई जगह इलाज करवाते हुए उसकी इमेजेस और वीडियोस वायरल हुए थे। उसी व्यक्ति को यहाँ पे एज अ टॉर्च बैरियर यहाँ पे खड़ा कर दिया था चाइना ने, जो कि बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल था और कई देशों ने इंडिया का सपोर्ट किया इस चीज़ में। ठीक है, और उस व्यक्ति का नाम था क्या, मालोंग। आंसर क्या है आपका, ए, मालोंग। चलिए, तो फाइनली हो सकता है आपको ये आंसर भी यहाँ पर मिल गया होगा, पता आपको यहाँ पर चल गया। तो कई लोगों ने यहाँ पर क्या किया, इसका विरोध किया है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। Next, who has been appointed as a chairman of University Grant Commission UGC। ठीक है, विश्व अनु अनुदान आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? विश्वविद्यालय अनुदान सॉरी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as a chairman of University Grant Commission? Madan Mohan Tripathi, Ravi Mittal, Pushpa Kumar Joshi, M Jagadesh Kumar. चलिए जल्दी से आंसर दीजिए और बताइए यहाँ पर क्या हो सकता है आपका आंसर। देखो कमेंट में आप लोग प्लीज़ रिप्लाई करो ताकि मुझे भी पता चल सके और मैं भी उस हिसाब से आप लोगों के साथ कनेक्ट कर पाऊँ। तो प्लीज़ देखो लाइक करोगे, कमेंट करोगे तभी हमारा वीडियोस और भी लोगों तक पहुंच पाएगा। जितने ज़्यादा कम लाइक्स और कमेंट होंगे उतना ज़्यादा कम वीडियो वायरल होता है, आपको भी ये चीज़ अच्छे से पता है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करो, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपका क्या है, डी है, ठीक है, एम जगदीश कुमार। आंसर क्या है आपका, एम जगदीश कुमार, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आंसर आपको फाइनली मैंने बता ही दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has has been named the recipient of ICC Spirit of Cricket Award? ICC Spirit of Cricket Award के प्राप्तकर्ता के रूप में किसे नामांकित किया गया है?
अभी रिसेंटली यूपीएससी के एग्जाम तक में ओलंपिक्स को लेकर क्वेश्चन पूछे गए थे, और भी डिफेंस के तो हर एग्जाम में स्पोर्ट्स को लेकर क्वेश्चंस आते हैं, अवार्ड्स को लेकर क्वेश्चन आते हैं। तो भाई यहाँ पे सीधी सीधी बात ये है, प्लीज़ इस तरह के जो क्वेश्चंस आते हैं उन पर थोड़ा सा फोकस करो, बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतना देखो किसको ये अवार्ड मिला है प्रेजेंट में, बस दैट्स इट। अगर 2022 की बात हो रही है तो 2022 की बात करो, 2001 की बात हो रही है तो 2001 की बात करो, सॉरी 2021 की बात करो, 21 की बात हो रही है 21, 22 की बात हो रही है तो 22 की बात करो, बस आपको प्रेजेंट का जो भी है आपको वो पता होना चाहिए, दैट्स इट। तो यहाँ पे आंसर क्या है, यहाँ पे है डायरली मिशेल, डायरले मिशेल आपका क्या है यहाँ पे आंसर है, आंसर आपका क्या है, ए है। तो ये इनको दिया गया है, कहाँ के प्लेयर हैं, ये न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं, ध्यान रखना कहाँ के, न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं, और न्यूजीलैंड के चौथे प्लेयर हैं जिनको ये अवार्ड यहाँ पर दिया जा रहा है। क्लियर है, चलिए ठीक है आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Which country has test fired the intermediate range ballistic missile named Hwasong 12? किस देश ने Hwasong 12 नाम की इंटरमीडिएट बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है? ये परीक्षण एक्चुअल में इस तरह की कई मिसाइलों का लगातार परीक्षण लगभग लगभग 2022 के पूरे के पूरे जनवरी में चला है, 2002 जनवरी, 2022 जनवरी में कंप्लीटली चला है लगातार, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि कौन सा वो देश है जिसने ये परीक्षण किए हैं, USA, Japan, North Korea, China. और फाइनली अभी फरवरी के स्टार्टिंग में ही इन्होंने ये क्लेम किया है कि हाँ हम लोगों ने ये परीक्षण किए हैं, ठीक है। तो एक कंट्रोवर्शियल देश है, और वो कंट्रोवर्शियल देश कौन सा है आपका, वो है नॉर्थ कोरियन। वैसे कंट्रोवर्शियल तो यहाँ पे चाइना भी है, बट हाँ नॉर्थ कोरिया भी कम नहीं है, ठीक है। तो आंसर आपका क्या है, सी है। आंसर आपका क्या है, सी है। तो यहाँ पर नॉर्थ कोरिया ने इस चीज़ को फाइनली क्लेम भी किया कि हाँ भाई हम लोगों ने ये परीक्षण लगातार किए हैं, ठीक है। इनको टेस्ट किया गया था कहाँ पर, प्योंगयांग में। कहाँ पर किया गया, प्योंगयांग में इसको क्या किया, टेस्ट किया गया था। और आपको ये पता होना चाहिए लॉन्ग रेंज में मिसाइल है, ठीक है। इसका डेवलपमेंट 2017 से ये लोग कर रहे थे, और यहाँ पे फाइनली इसको यहाँ पे क्या किया इन्होंने टेस्ट किया है कि ये कितनी ज़्यादा इफेक्टिव है, क्या रिजल्ट आए क्या नहीं आया अभी तक ये चीज़ हमको यहाँ पर फाइनली पता नहीं है, ठीक है। बट हाँ इसको लगातार क्या किया जा रहा है, टेस्ट किया जा रहा है। अब तक लगातार यहाँ पे 17 मिसाइल्स इस तरह की टेस्ट की गई हैं, ठीक है। जो मैंने आपको बताया जनवरी 2022 में कई इस तरह की मिसाइल्स को परीक्षण किया गया है। तो फाइनली आपको यहाँ पर ये भी यहाँ पे पता चल गया है। मैं एक चीज़ यहाँ पे आपसे कहना चाहूँगा, जो मैं आपको डिफेंस के एग्जाम के लिए कहना चाहता था, डिफेंस के एग्जाम के लिए प्लीज़ हमको सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरी चीज़, हम लोग यहाँ पे लेकर आ रहे हैं कंप्लीटली फोकस करके CDS और CAPF, एग्जाम्स को फोकस करके, ठीक है। ये इस सीरीज में हमारा एक डायरेक्टली टारगेट होगा आपका सब्जेक्ट बेस, आपका जो भी कंटेंट है, टॉपिक है, उसको कवर करना, ठीक है। इसके अलावा सब्जेक्ट के अलावा दूसरी चीज होगी इंग्लिश से जुड़ी हुई, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है आपकी वोकैब, ठीक है, वो है आपकी वोकैब, ठीक है। देन इसके अलावा थर्ड चीज आपकी होगी करंट अफेयर। करंट अफेयर का जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप लोग हमारी इंपॉर्टेंट टॉपिक की एक प्लेलिस्ट है उसको जाकर अच्छे से देख सकते हो, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की सीरीज ये होगी। एंड इसके अलावा एक हमारी सीरीज होगी जो की होगी हमारी क्विज की। तो ये डेली बेसिस पर चार वीडियोस आपको मिलेंगे, ठीक है। जल्द ही मेरी कोशिश है इसी हफ्ते से हम लोग इसको शुरू कर दें। वोकैब में हम लोगों को थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि हो सकता है शायद वोकैब मैं ही आपको कवर करवाऊं, तो हो सकता है इसमें थोड़ा टाइम लगे। वोकैब में हम लोग आपको एंटोनियम, सिनोनियम्स, ठीक है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, इसके अलावा ईडम्स एंड फ्रेजेस, ये चीज़ें कवर करवाने की कोशिश करेंगे क्योंकि डायरेक्टली इन्हीं से 10-10 क्वेश्चन, 5-5 क्वेश्चंस बनते हैं कम से कम, ठीक है। 10 क्वेश्चन एंटोनियम, 10 क्वेश्चन सिनोनियम्स के भी अगर आप लोग चेक करोगे तो भी आपके 20 क्वेश्चन बनते हैं। 5-5 अगर ये भी आते हैं तो भी आपके यहाँ पर आराम से 30 क्वेश्चन बनते हैं। और ख़ास तौर से जो लोग CDS की और NDA की तैयारी कर रहे हैं उनके इंग्लिश के पेपर में एक कंपलसरी है कि बिल्कुल आते ही आते हैं, ठीक है। तो उनके लिए तो ये इंपॉर्टेंट होगा ही होगा। इसके अलावा जो लोग AFCAT की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत चीज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है, ठीक है। तो वोकैब के लिए मैं अभी गारंटीड नहीं हूँ, बट हाँ आपके subject wise topic, current affair के टॉपिक्स और क्विज ये ज़रूर आपके शुरू हो जाएंगे जितना जल्दी हो सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ हमारे चैनल्स के साथ जुड़ जाइए, Score Better को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है लाइक करना है, आपको कमेंट करके बताना है, लाइक और कमेंट करो ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुंचे। जितना ज़्यादा लाइक और कमेंट आएंगे उतना ज़्यादा वीडियो यूट्यूब प्रमोट करता है, तो आपको ये चीज़ प्लीज़ पता है, प्लीज़ इसे लाइक कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपनी तरफ से फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर, जहां पर भी आप लोग हैं वहां पर। अगर आप सोशल मीडिया इस्तेमाल नहीं करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर इस्तेमाल करते हैं तो प्लीज़ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ जाइए, Score Better सर्च कीजिए, आपको वहां पे मिल जाएगा, मेरी फोटो लगी होगी, आप लोग देखकर समझ जाओगे। फॉलो कीजिए, हमारा केवल एक ही ऑब्जेक्टिव है, फ्यूचर लीडर्स को तैयार करना, आपका स्कोर बेहतर से बेहतर करना ताकि आपका फ्यूचर भी बेहतर हो सके। तो फाइनली आज के लिए यहीं तक हमारा वीडियो था आपका, और किसी वीडियो में हम लोग जल्दी मिलते हैं। Thank you so much आपका सहयोग देने के लिए धन्यवाद।